पीओके भारत का अभिन्न अंग जो है दो हज़ार उनतीस तक बन जाएगा। ओ प्रिंस का दिल बताओ तो राहुल गांधी कॉमेडियन कभी Narendra Modi जी पे भारी पड़ेंगे क्या? देखिए दिल धक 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 कर रहा है और बोल रहा है नहीं।
हाँ।
तो अगले पाँच साल के अंदर अंदर पीओके जो है वो भारत का अभिन्न अंग बनेगा। इन लोगों से पूछने की जरूरत है कि पीओके किसका है, सिर्फ इन लोगों से एक सवाल पूछने की जरूरत है। और पीओके अगर भारत का है तो पाकिस्तान में क्यों है, और पाकिस्तान का है तो तो, तो ये लोग अगर ऐसा कहेंगे तो पता चल जाएगा कि ये लोग पाकिस्तान की तरफ से बैटिंग करने को चला गया, वरना पीओके जो है हमारा था, है और भविष्य में भी रहेगा। ये राहुल गांधी जो है आ, कार्टून नेटवर्क के जो हेड हैं, जो आके कॉमेडी करते रहते हैं, इनसे पूछने की ज़रूरत है सिर्फ एक सवाल कि आखिर पीओके किसका है, सिर्फ एक सवाल। तो न, Narendra Modi जी कहाँ पे हैं और राहुल गांधी कहाँ पे है, तुलना ही नहीं है। राहुल गांधी को जो, जो है जाके किसी फिल्म में कॉमेडी करना चाहिए या कॉमेडी शो चालू करना चाहिए, वो उसमें परफेक्ट है, बहुत अच्छा कर सकते हैं राहुल गांधी अगर कॉमेडी शो चालू करें। देश चलाना उनके बस की बात नहीं है, क्योंकि देश और देश के लोगों को आज तक राहुल गांधी ने समझा ही नहीं। रही बात इंडी गठबंधन की, जाके देख लीजिए तमिलनाडु के मुख्यमंत्री जो है अपने बेटा को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, बंगाल की जो है वो दीदी जो है ममता, जिनके अंदर जो है दया भाव है ही नहीं, वो अपने भतीजा को बनाना चाहती है। सोनिया चाची जो है वो राहुल गांधी को बनाना चाहती है। अखिलेश सिंह और तेजस्वी यादव खुद जो है प्रधानमंत्री कैंडिडेट अपने आप को घोषित कर लिए हैं। जेल में बंद केजरीवाल अपने आप को किसी प्रधानमंत्री से कम समझते नहीं हैं। तो जहाँ पे कुर्सी एक ही है और मारामारी इतना है, वहाँ के लोग कभी जीत पाएंगे क्या? और यहाँ पे कप्तान है, एक सशक्त कप्तान Narendra Modi जी, जिनके नेतृत्व में जो है भारत आगे बढ़ रहा है। तो इंडी गठबंधन कभी भी एनडीए पे भारी नहीं पड़ेगा। एनडीए 400 पार जा रहा है और बिहार में 40 में 40 हम लोग जीत रहे हैं, यूपी में 80 में 80।
हम्म, देखिए मनीष भैया, ये तो रही राजनीति की बात। आपका अब अब खत्म ही है, लास्ट है।
अब खत्म किया जाए,
आपने चाहने वालों के लिए, पूरे बिहार के लिए, यूपी के लिए, अब तो पूरे देश के लोग आपको जान रहे हैं, तो बिहार से हैं आप, तो बिहारियों के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं? क्योंकि आपने एक टी शर्ट पहन रखा है, this is how a Bihari looks like. तो
पेट ज़्यादा देर तक अंदर करना पड़ेगा अब। <laughs> ये चीज़ है। आ,
तो हम चाहते हैं कि कैमरा में देख के कुछ संदेश दीजिए अपने चाहने वालों के लिए।
मतलब कह रहा हूँ, ये टी शर्ट कह रहा है कि आ, बिहारी आ, गर्व का प्रतीक है। बिहारी कैसे दिखते हैं वो देख लो भाई। कुछ लोग समझते हैं कि बिहारी का मतलब लेबर मजदूर, ऐसा नहीं है भाई। हाँ, ये बात सत्य है कि हमारे यहाँ से थोड़ा ज़्यादा मजदूर है, ये बात सत्य है, और उसके लिए बिहार सरकार को काम करना चाहिए, ये बात सत्य है। लेकिन हमारे यहाँ से ऐसे ऐसे हैंडसम लोग भी हैं, हमारे यहाँ से I S I P S, I S I P S भी है, हमारे यहाँ से देश को चलाने वाले नेता भी हैं।
आप भी तो handsome है।
तो ये चीज़ है। तो how a Bihari look like.
संदेश क्या देना चाहते हैं bjp ज्वाइन करने के बाद?
एक दूसरे से प्यार कीजिए और देश के लिए काम कीजिए और बिहार का भला कीजिए, बिहार का विकास कीजिए। और आइए हम सभी बिहारी जो है जातिवाद से ऊपर उठ के अच्छे नेता को चुने और इस बार जो है एनडीए को वोट करें और पूर्ण बहुमत से Narendra Modi जी की सरकार को बनाएं और बाकी उसके बाद सरकार जो है बिहार के लिए काम करेगी और पहले भी काम करती थी और आगे जो है 2024 से लेकर उनतीस के बीच में पूरे देश में सबसे ज़्यादा काम बिहार के लिए होगा, केंद्र सरकार के द्वारा और राज्य सरकार दोनों के द्वारा।
तो देखिए अभी मेरे साथ मनीष भैया हैं और अभी bjp ज्वाइन करने के बाद बिहार को लेकर जो इनके टांग खींच रहे हैं उनको लेकर इन्होंने बात कही। क्या सोचते हैं आप पूरा वीडियो को लेकर, इनकी बातों को लेकर? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।